नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? तो अक्टूबर मंथ के केसेस अप्रूवल का एनालिसिस आज हम डिस्कस करेंगे। तो दो बहुत ही इंटरेस्टिंग और मज़ेदार केसेस आपके साथ डिस्कस करूँगा और आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा उन दो केसेस के थ्रू। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरा डिस्क्लेमर कि जो केसेस यहाँ पे डिस्कस होने जा रहे हैं वो हाइपोथेटिकल भी हो सकते हैं, रियल भी हो सकते हैं, वो मैंने खुद ने भी किए हो सकते हैं, किसी और के भी हो सकते हैं, इस बैंक के या मेरे पुराने बैंकों के या किसी और फ्रेंड के बैंक के भी केसेस हो सकते हैं, राइट। तो इसको रियल के साथ बिल्कुल लिंक करके मत देखिएगा, इसको सिर्फ सीखने के पर्पज से अपना अंदाज़ा लगा के देखिए कि किस तरह के केसेस हैं और कैसे इनको डिसीजन किया गया, राइट। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले case number one. Case number one क्या था कि मेरे पास केस आया तो इसमें जो लिमिट की रिक्वायरमेंट थी वो सिक्सटी लाख की लिमिट की रिक्वायरमेंट थी, साठ लाख रुपए का पैसा चाहिए था। और इसके अंदर जो अपने पास प्रॉपर्टी ऑफर हो रही थी वो प्रॉपर्टी ऑफर हो रही थी कमर्शियल शोरूम की, कमर्शियल शोरूम की प्रॉपर्टी ऑफर हो रही थी। इस शोरूम की प्रॉपर्टी की वैल्यू जो थी लगभग एक करोड़ पचास लाख रुपए की वैल्यू थी, एक करोड़ पचास लाख रुपए की वैल्यू थी। और ये प्रॉपर्टी हमारे ही बैंक के लैप डिपार्टमेंट के पास ऑलरेडी मॉर्गेज्ड पड़ी थी, हमारे ही बैंक के लैप डिपार्टमेंट के पास ऑलरेडी मॉर्गेज पड़ी थी। तो इस प्रॉपर्टी के ऊपर लगभग तीस लाख रुपए का एक लैप लोन ऑलरेडी चल रहा था, तीस लाख रुपए का आउटस्टैंडिंग था उसका, तो वो ऑलरेडी इस 1.5 सीआर की प्रॉपर्टी के ऊपर चल रहा था। तो अगर मैं लोअर साइड पे भी लगाऊं, वैसे तो ये कमर्शियल प्रॉपर्टी है और लैप वाले इस पे वैल्यू का बेनिफिट ज़्यादा देते हैं लोन टू वैल्यू का, बट स्टिल लोअर साइड पे भी लगा के चले कि अगर लैप वाले 50% के ऊपर भी फंड करें तो उनको 30 लाख रुपए का अपना पैसा चलाने के लिए लगभग 60 लाख रुपए की प्रॉपर्टी वैल्यू चाहिए, जबकि उनके पास प्रॉपर्टी कितने की पड़ी है, 1.5 करोड़ रुपीस की। उनको अपने लोन पर्पस के लिए कितने की चाहिए, मिनिमम मैक्सिमम टू मैक्सिमम 60 लाख रुपए की, ठीक है। तो वो भी 50% एल टी वी रखते हुए, तो 60 लाख का 50% यानी 30 लाख रुपए, तो 60 लाख की इनको चाहिए। तो अगर 1.5 सीआर की प्रॉपर्टी है उसमें से 60 लाख रुपए लैप वालों को चाहिए, तो पीछे कितनी वैल्यू बचती है, पीछे बचते हैं बैलेंस 90 लाख रुपए। 1.5 CR minus sixty lakhs is equal to 90 lakh rupees. तो 90 लाख रुपीस की प्रॉपर्टी वैल्यू स्पेयर बचती थी, स्पेयर वैल्यू बचती थी कितनी के, कितने के लोन के लिए, मेरे 60 लाख रुपए के लोन के लिए। तो यानी कि 60 लाख रुपए के ऊपर मेरे को 90 लाख रुपए की प्रॉपर्टी की वैल्यू शेयरिंग यहाँ पे मिल जाएगी, राइट। तो जो ये लोन मेरे पास लॉगिन हुआ था, ये लॉगिन हुआ था बैंकिंग प्रोडक्ट में, बैंकिंग प्रोडक्ट में लॉगिन हुआ था। तो बैंकिंग प्रोडक्ट में आप जानते ही हैं हमारे पास क्या क्या आता है। हमारे पास बैंक स्टेटमेंट आती है।
बैंक स्टेटमेंट आती है और केवाईसी आते हैं। बस ये दो डॉक्यूमेंट्स ही आते हैं केस को एडजस्ट करने के लिए। तो बस इन्हीं चीज़ों के ऊपर केस आया था। तो बैंकिंग प्रोडक्ट के ऊपर केस आया, प्रॉपर्टी के बारे में मैंने आपको बता दिया। अब इसमें क्या था कि जो गारंटर प्रपोज हुए थे, जो ये फर्म थी, ये थी सब डीलरशिप ऑफ हीरो, यानी कि जैसे हीरो, हीरो मोटर्स है ना, हीरो साइकिल नहीं, हीरो मोटर्स जो बाइक्स वगैरह बनाती है, जैसे स्प्लेंडर बाइक्स है, बाइक है, तो हीरो मोटर ने अपनी डीलरशिप बाइक्स की, डीलर्स होते हैं बाइकों के भी जैसे गाड़ियों के होते हैं, वो किसी एबीसी कंपनी को दी होगी, एबीसी कंपनी को दी थी। एबीसी कंपनी ने आगे हमारे बोरोअर को, हमारे बोरोअर को सब डीलर बनाया हुआ था। तो हमारे बोरोअर की 100% परचेज वो बाइकों की एबीसी कंपनी से होती थी, और एबीसी कंपनी किससे प्रोक्योर करती थी? हीरो से, ठीक है। तो हमारे बोरोअर की 100% बैंक स्टेटमेंट में जो पेमेंट्स जा रही थी वो किसको जा रही थी? एबीसी कंपनी को, for which purpose? For purchase of bikes spare parts, ठीक है। और आगे फिर हमारा बोरोअर आगे इसको रिटेल में सेल कर देता था। रिटेल सेल में जैसे आप और हम जैसे लोग जाके बाइक खरीद के ले आते हैं शोरूम से, तो वो कर रहा था, ठीक है। तो ये रिटेल सेल आगे फर्दर कर देता था। तो ये इसका बिजनेस मॉडल था। तो अब इस बिजनेस मॉडल में जो इस हमारे बोरोअर फर्म का प्रोपराइटर था वो कौन था? एक लड़की थी, कितनी साल की? 22 साल की, सिर्फ 22 साल की लड़की ही उसके अंदर वो प्रोपराइटर थी। और साथ में जो प्रॉपर्टी ओनर थी वो उसकी मदर थी, 49 इयर्स ऑफ एज, राइट। ये दोनों लोग ही आ रहे थे। तो मैं बड़ा सरप्राइज था कि मेल गारंटर क्यों नहीं आया, मेल गारंटर क्यों नहीं आया, और जो प्रोपराइटर है वो इतनी यंग एज की है तो वो कैसे काम संभालेगी, ठीक है। तो ये एक मेरे लिए नेगेटिव पॉइंट हो गया था। दूसरा, क्योंकि इस क्लाइंट का हमारे बैंक के साथ, हमारे बैंक के साथ ये लैप लोन चल रहा था, ठीक है। तो इसने, ये तो 2023 की बात है, आज की टाइम की 2023 की, 2022 में इसने एक लैप लोन बंद करवाया था। 2022 में इसने एक लैप लोन बंद करवाया था हमारे ही बैंक का, अवर बैंक का। एक बंद करवाया था, एक ये एक्टिव था। दो लैप थे उसके टोटल, दोनों सेम प्रॉपर्टी पे ही थे, इसी प्रॉपर्टी पे, ठीक है। तो ये जो 2022 में लैप लोन बंद करवाया था और जो ये वाला लैप था, जब से ये लोन शुरू हुए थे, ये 2019-20 से शुरू हुए थे लोन, 2019-20 में अवेल किए थे, तब से लेके अब तक इसके अंदर कंटिन्यूअस बाउंसिंग थी, continuous bouncing each and every EMI, हर एक ईएमआई बाउंस कर रही थी। ये मैंने को अपेरेंटली देख के लगा ट्रैक में, बाकी मैं आगे आपको डिटेल बताता हूँ। तो हर एक ईएमआई बाउंस कर रही थी दोनों लैब की। चलो ये तो बंद भी हो गया था, बट खैर जब तक ये चला था इसकी भी हर एक ईएमआई बाउंस हो रही थी, ठीक है, इसकी भी हर एक ईएमआई बाउंस हो रही थी, राइट। तो मैंने उसके बाद देखा कि मैंने कलेक्शन टीम से बात की। कलेक्शन टीम वो होती है ना जो ईएमआई कलेक्ट करने जाती है बाउंस होने के बाद। तो कलेक्शन टीम से बात की, तो कलेक्शन टीम ने भी बोला कि हाँ जी हाँ जी सर, इसके सारी ईएमआई वगैरह बाउंस होती हैं, ऐसे करके स्ट्रेस है, ये है वो है, ठीक है। तो ऐसा कुछ हो गया। तो बाउंसिंग इन लैप हो गया, उसके बाद कोई मेल प्रमोटर नहीं, ये हो गया। तो बड़ा ही इसके अंदर वो लगा कि भाई ये क्या हो रहा है केस में। और ये बाउंसिंग की वजह से इसके सिबिल में भी डेज पास्ट ड्यूज यानी कि डीपीडीज ओवर ड्यूज रिफ्लेक्ट कर रहे थे हमारे ही बैंक के लोन्स के, ठीक है। तो ये सारा सिनेरियो था कुल मिला के। अब आपको समझना है कि इसके अंदर एक्चुअल पिक्चर क्या थी। एक्चुअल पिक्चर क्या थी वो मैं जब मैं विजिट पे गया तो मेरे को समझ में आई, जो लड़की थी, जो गर्ल थी 22 इयर्स एज की, ये जो बिजनेस था ये बिजनेस इसके फादर साहब ने शुरू किया था। फादर ने स्टार्ट किया था बिजनेस अराउंड 2015 में, ठीक है। कोविड जब आया 2020 में, तो इसके फादर सडनली फेब 2020 में, जब अभी कोविड लॉकडाउन शुरू नहीं हुआ था, एक्सपायर कर गए। एक्सपायर कर गए तो उस टाइम ये लगभग 18-19 साल की, 19 इयर्स ऑफ एज की थी लड़की। फेब 2020 में एक्सपायर कर गए। मार्च 2020 में आप जानते हैं कि लॉकडाउन लग गया। मार्च 2020 में लॉकडाउन लग गया। और इनका काम भी क्या था? इनका काम था वो बाइक की एजेंसी, जो सेक्टर्स सबसे ज़्यादा प्रभावित हुए थे, सबसे ज़्यादा इम्पैक्टेड थे, ये वन ऑफ द दो सेक्टर है कि कोविड के दौरान ये बहुत प्रभावित हुए थे। तो घर में कोई है नहीं। इस लड़की का एक छोटा भाई था, स्मॉल एक लिटिल ब्रदर है, लिटिल ब्रदर, उसकी एज उस टाइम में 8 से 9 साल के करीब थी बस। और एक मदर है जो उस टाइम 46 इयर्स ओल्ड थी, मदर है 46 इयर्स ओल्ड बस, और कोई नहीं फैमिली में संभालने वाला। किसी को इतनी यंग एज में लड़की को कुछ नहीं पता होगा। ऑब्वियसली आप 18-19 साल के होंगे जब आपको, अगर आपके पापा बिजनेस करते हैं तो आपको नहीं पता होगा कि उनका लेना क्या चल रहा है, देना क्या चल रहा है, क्या काम करते हैं, क्या लोन ले रहे हैं, लिमिटें क्या होती हैं, सेल परचेज कैसे होती है, कुछ भी नहीं पता होगा आपको ऑब्वियसली।
तो खैर, अब देखिए कितनी इंस्पिरेशनल वाली बात है कि ये लड़की उस टाइम एमबीबीएस की लिए मतलब प्रिपेयर वगैरह कर रही थी अपना, मतलब उसने एमबीबीएस करना था तो अपना साइंस वगैरह लिया हुआ था इसने, तो अपना पढ़ाई में अच्छी थी। तो इसने इतनी सारी सिचुएशन के बाद भी घबराई नहीं बिल्कुल भी। जैसे ही लॉकडाउन ख़त्म हुआ, लॉकडाउन ख़त्म होने के बाद इसने बिजनेस में एंटर किया, बिजनेस में एंटर किया इतनी कम एज में, देखिए बिजनेस में एंटर किया और बिजनेस को पकड़ के संभालना, संभालने की कोशिश करनी शुरू की, संभालना शुरू किया। तो जब उनका इतना टफ टाइम चल रहा था, उनके फादर के इंश्योरेंस के पैसे भी आने थे, सब कुछ आना था, सारा कुछ मिसमैनेज था, तो उस समय इनकी फिर ईएमआई बाउंसिंग्स हो रही थी, ईएमआई बाउंसिंग्स हो रही थी। तो ईएमआई बाउंसिंग्स लगातार दो साल तक चलती रही, दो साल तक चलती रही इनकी ईएमआई बाउंसिंग्स। 2022 में इनको उनके फादर का इंश्योरेंस का पैसा रिकवर हुआ, इंश्योरेंस का पैसा आया। वो इंश्योरेंस का पैसा इसने यूज़ करके जो ये लैप लोन था तीस पैंतीस लाख रुपए का, ये लैप लोन फुली क्लोज करवाया विद एवरी सिंगल पेनी। ये मैंने कलेक्शन टीम से कंफर्म किया था। एवरी पेनी, हर एक ओवरड्यू चार्जेस, हर एक पीनल चार्ज, हब सब कुछ इसने पे किया, नो वेवर, कोई वेवर नहीं लिया किसी भी तरह के चार्जेस का। ये इसने एक लैप लोन बंद करवाया इंश्योरेंस का पैसा आते ही। ये लैप लोन इसका अभी भी चल रहा था। इसके लैप लोन में थोड़ा सा ट्रैक देखने में हमसे गलती हो गई थी। इसमें क्या था कि अगर इस ट्रैक को ध्यान से देखा जाए इसके, तो मार्च 2023 से अक्टूबर 2023 तक इन छः सात महीनों में इसने every EMI, every EMI due date से पहले ही डिपॉजिट करवा दी, ड्यू डेट से पहले ही डिपॉजिट करवा दी। और जब मैंने डिटेल में डिस्कस किया कि ईएमआई बाउंस क्यों हो रही थी, कि बिजनेस तो आपका संभल रहा था, तो इसने बताया कि जो ईएमआई लग रही है ना, ईएमआई लग रही है वो अभी भी मेरे फादर के अकाउंट से ही लग रही है, फादर के अकाउंट से ही लग रही है कि वो बैंक की तरफ से कुछ मिसगाइडेंस हुई थी, कुछ हुआ था, उन्होंने मेरा ईएमआई का अकाउंट चेंज नहीं किया, even post death account change नहीं किया, ठीक है। तो अगर ये ईएमआई मेरे मदर के अकाउंट से या मेरे अकाउंट से हो जाती मैनेज, तो फिर हमारे लिए ये काम आसान रहना था। जो तो आपको ये 2022 के दौरान भी बाउंसिंग देखने को नहीं मिलनी थी, जब कोविड का टाइम हट गया था और हम रिकवर हो गए थे पहले से। तो फिर हमने इसका अभी प्रेजेंटली ईएमआई का अकाउंट चेंज करवाया और इसके मदर के नाम पे लिया।
ठीक है? तो ईएमआई बाउंसिंग्स का ये रीज़न रह गया। तो फिर मेरे को हुआ कि भाई इनका टर्नओवर का ट्रेंड भी तो देखा जाए कि सेल्स क्या करते हैं। तो मैंने इनसे स्पेशली जीएसटी की डिटेल्स मंगवाई। जीएसटी की चाहे वो चेकलिस्ट का पार्ट नहीं थी, पर जीएसटी की डिटेल्स मंगवाई दो तीन सालों की। और मैं देख के हैरान रह गया कि जब से इस लड़की ने इतनी यंग एज में बिज़नेस संभाला था, टर्नओवर इनकी शोरूम की लगातार इंक्रीज हो रही थी। ईच एंड एवरी ईयर 2021 में, 22 में, 23 में कोई डिप नहीं टर्नओवर में, लगातार अप हो रही थी टर्नओवर। और वाईटीडी टर्नओवर का भी जो ट्रेंड था, करंट ईयर की टर्नओवर भी, वो 2023 के पीरियड के अकॉर्डिंग अपवर्ड ट्रेंड में थी, 13 से 14 परसेंट ग्रोथ में चल रही थी। मतलब इतनी यंग एज में क्या संभाला लड़की ने बिजनेस। और जब मैं वो विजिट करने गया तो जब ये सारी डिस्कशनें हुई, उसने अपने फादर के सपने बताए और बताया कि कैसे उन्होंने स्ट्रगल किया, कैसे लोग उसको हरास करते थे, उसको बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करते थे यंग एज में बिजनेस में जब वो एंट्री की, तो कैसे उसने अपने आप को संभाला। तो बहुत इमोशनल भी हो गई थी वो ड्यूरिंग विजिट भी मेरे सामने भी। और मैंने भी उसको बहुत मतलब प्रेज करते हुए कहा कि टेन ईयर्स ऑफ करियर मेरे को बैंकिंग में हो गया और इतने यंग प्रमोटर से और इस तरह की स्टोरी, मतलब इस तरह से मैनेजमेंट मैंने कभी भी नहीं किसी का देखा। तो ये तो लैब क्लोजर का मैंने आपको बताया, टर्नओवर मैंने आपको बताया कि टर्नओवर लगातार इंक्रीज कर रही थी, उनकी इन्वेंट्री फंडिंग की लिमिट्स भी चल रही थी कुछ। तो अभी ये पाँच करोड़ रुपए की सेल्स के ऊपर पहुँच चुके थे लगभग, तो पाँच करोड़ की सेल्स के ऊपर पहुँच गए थे और इनका तीस से चालीस लाख रुपए का इन्वेंट्री फंडिंग का एक्सपोजर्स भी चल रहा था, तो वो भी सारा सेटिस्फैक्ट्री कंडक्ट के साथ चल रहा था। तो सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए कि जब मैंने इन सारी चीज़ों को ग्रेस्प किया, सारी चीज़ों को अंडरस्टैंड किया, तो मैंने डिसाइड किया कि मैं क्लाइंट को loan sanction करूंगा, loan sanction करूंगा क्योंकि उसकी इंटेंशन में कोई डिफ़ॉल्ट नहीं है, उसकी मेहनत में कोई कमी नहीं है, उसकी नॉलेज और अंडरस्टैंडिंग में कोई कमी नहीं है, और उसकी मतलब पास्ट ट्रैक में जो कुछ हुआ, जो जो किसी के साथ भी हो सकता था, और शायद जो सिचुएशन में ये लोग थे इतनी यंग एज में, जो सिचुएशन में ये लोग थे, तो इनकी जगह कोई और होता तो मेरे को नहीं लगता कि वो शायद बिजनेस संभाल पाता। मेरे को तो मतलब मेरे व्यू में तो अगर मतलब बिजनेस ही फेल होने वाली बात थी, बट इतने टफ टाइम में भी इन्होंने अपने आप को बिजनेस से निकाला, तो that says a lot about कि उनका कैलिबर क्या है, उनका पोटेंशियल क्या है और उनकी एंटरप्रेन्योर स्किल्स क्या है। तो इसी चीज़ से अपने को मतलब होता है, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हमने अंत में फैसला किया कि भाई हम इस लोन को सैंक्शन करेंगे और इनको लोन प्रोवाइड करेंगे, और हमने किया भी, राइट। तो ये था आज का फर्स्ट केस। अब सेकंड केस की बात करते हैं जो टेक्निकल है और बड़ा है थोड़ा सा, इसमें मैं टाइम लूंगा खूब आपका, तो सब्र करके चलिएगा मेरे साथ।
देखिए केस नंबर टू, आज का last case, manufacturing of fasteners. Fasteners का काम था क्लाइंट का। फास्टनर्स समझते हैं ना, नट बोल्ट्स, नट बोल्ट्स बनाने का काम था, ठीक है। अब ये जो केस था वो कंजोर्शियम बैंकिंग में चल रहा था केस। देखिए, एक तो सोल बैंकिंग होती है जिसमें सारा पैसा आपका ही बैंक देता है, सारी रूटिंग आपके पास ही आती है। एक मल्टीपल बैंकिंग होती है, मल्टीपल बैंकिंग में मतलब काफ़ी सारे बैंकों ने मिलके, दो या दो से ज़्यादा बैंकों ने मिलके फाइनेंसिंग की होती है। एक कंजोर्शियम बैंकिंग होती है। कंजोर्शियम बैंकिंग भी मल्टीपल बैंकिंग की तरह ही होती है, मल्टीपल बैंकिंग की तरह ही होती है, बट इसमें काफ़ी चीज़ों में डिफरेंसेस रहते हैं। इसमें सारे बैंक मिलजुल के काम करते हैं। मल्टीपल बैंकिंग में हर एक बैंक अपने तरीके से अपनी मर्जी से काम करता है, दूसरे बैंक की परवाह नहीं मारता। इसमें सारे बैंक कंजोर्शियम बैंकिंग में सारे बैंक मिलजुल के काम करते हैं और हर एक और जितने भी बैंक ने बैंकों ने मिलके फंडिंग की होती है, मान लीजिए तीन बैंक है, तीन बैंकों ने मिलके फंडिंग की है, तो वो आपस में अपने में से एक लीडर चुन लेते हैं कि एक बैंक लीडर बैंक होगा, ठीक है। तो वो सारा कुछ मैनेज करेगा, सारी मीटिंग्स कंडक्ट करवाएगा, सारी डॉक्यूमेंटेशन वो उसके साथ मिलके होंगी, सारी कलेक्शन की रिस्पॉन्सिबिलिटी देखेगा, मॉनिटरिंग की रिस्पॉन्सिबिलिटी देखेगा। तो इस तरह से एक लीडर चुन लेते हैं अपने आप में से, तो वो लीडर सबको साथ में लेके चलता है, ठीक है। तो खैर इसके बारे में आपको एक अलग से वीडियो दूंगा कंजोर्शियम के बैंकिंग के बारे में। तो खैर समझने के लिए देखिए कि इस बैंक, इस केस में हमारा जो बोरोवर था बैंक ए था, जो एक लीड बैंक था, जो मतलब जिसको लीडर बनाया हुआ था। ज़्यादातर जिस बैंक का सबसे ज़्यादा एक्सपोजर होता है, जिसने सबसे बड़ा लोन दिया होता है, वही लीड बैंक बनता है। तो एक बैंक बी था जो एक मेंबर बैंक था, और बैंक सी था जो हमारा बैंक था, जो अब एंट्री करने जा रहा था, जिसको एंट्री करनी थी, ठीक है जी। तो अब एक्सपोजर की डिस्कशन कर लेते हैं कि क्या एग्जिस्टिंग लेवल पे एक्सपोजर चल रहा था और क्या चाहिए था क्लाइंट को। और ये करोड़ में फिगर्स हैं। बैंक ए ने 50 करोड़ रुपए की सीसी लिमिट दी हुई थी, 15 करोड़ रुपए की एलसी लिमिट दी हुई थी, तो टोटल 65 करोड़ रुपीस का लोन उसने दिया हुआ था। बैंक बी ने 30 करोड़ की सीसी लिमिट दी हुई थी और खाली उसका यही एक्सपोजर था, तो टोटल 80 करोड़ की सीसी लिमिट, 15 करोड़ की एलसी लिमिट और 95 करोड़ रुपीस का टोटल एक्सपोजर। तो ये उनका एग्जिस्टिंग चल रहा था। और प्रपोज्ड में भी 95 करोड़ ही रखना था, यानी कि कुछ कोई भी एडिशनल पैसा नहीं दे रहे थे, एडिशनल पैसा कुछ भी नहीं दे रहे थे। ये पॉइंट आप अपने माइंड में फिट कर लीजिए, दिमाग में फिट कर लीजिए कि एडिशनल पैसा नहीं देने जा रहे इसको। तो उसकी सीसी लिमिट चल रही थी तीस, सीसी लिमिट जो चल रही थी बैंक की, बैंक ए की 50 करोड़ की, उसको हमने उठाना था बस। हमने उसमें से 20 करोड़ का शेयर अपने पास लेके आना था और वहां पे 30 करोड़ छोड़ना था, बाकी सारा कुछ सेम है, ठीक है। तो इसका एक्सपोजर 65 से रह जाएगा 45 और हमारा 20 करोड़ से बढ़ जाएगा। तो टोटलिटी में इन चीज़ों में तो कोई फर्क नहीं पड़ा, इन चीज़ों में कोई फर्क नहीं है, बाकी सारा कुछ सेम है। बस हमने लीड बैंक जो है, जो लीडर बैंक था, उसका 50 में से 20 करोड़ का उठा के अपने पास लेके आना था, ठीक है। ये डील का मेन रिक्वायरमेंट था।
अब जो प्रॉपर्टी थी वो प्रॉपर्टी कॉमन थी। ये जो 95 करोड़ रुपीस का एक्सपोजर था उसके लिए इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी दी हुई थी जिसकी वैल्यू थी 60 करोड़ रुपीस सारे बैंकों के लिए। तो ये ये प्रॉपर्टी हमारे लिए भी सेम ही रहनी थी। तो ये 95 करोड़ के लोन के बदले में 60 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी, इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी ऑफर की गई थी। आप बोलेंगे कि सर 60 करोड़ की प्रॉपर्टी पे 95 करोड़ रुपीस दे दिया। भाई होता है वर्किंग कैपिटल में, बड़े बैंक, बड़े लोन जो होते हैं कंसोर्शियम मल्टीपल्स में, वहाँ पे ये सब कुछ चलता है। तो 60 डिवाइड बाय 95, तो आपका ये 63% प्रॉपर्टी कवरेज है, कोलेटरल कवर है 63%। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, तो 63% कवरेज है, समझ गए। अब ये 95 करोड़ के अलावा, ये वाले 95 के अलावा क्लाइंट की 25 करोड़ रुपए की चैनल फाइनेंस लिमिट चल रही थी, चैनल फाइनेंस लिमिट। तो यानी कि 95 करोड़ प्लस 25 करोड़, यानी कि 120 करोड़ का उसका वर्किंग कैपिटल का फाइनेंस चल रहा था टोटल में, 120 करोड़ रुपए का, ठीक है। और इसके अलावा इसके 10-15 करोड़ रुपए के, 10 से 15 करोड़ के, लगभग 13 करोड़ के मशीनरी टर्म लोन्स, मतलब दूसरे से, जैसे किसी कोई सिडबी हो गया, कुछ हो गया, ऐसे अलग-अलग जगह से मशीनरी टर्म लोन, कुछ लैब टाइप, ये भी फंड करवाए हुए थे, इन बैंकों से नहीं, अलग बैंकों से 10-15 करोड़ रुपए के। तो यानी कि बोरोअर 133 135 करोड़ रुपए के डेटा लेवल पे था। बड़ा ज़्यादा ही डेटा लेवल है ना, देख के लग रहा है ना। तो क्लाइंट की बिजनेस की यूनिक बात क्या थी कि 80% उसका जो बिजनेस था वो एक्सपोर्ट थी, 80% ऑफ सेल्स क्या था, एक्सपोर्ट थी, बाकी 20% सिर्फ डोमेस्टिक थी। तो रेवेन्यू, तो अब इसका सीएमए क्या ब्रीफ देखते हैं हम। रेवेन्यू 284 करोड़ रुपीस का रेवेन्यू किया, 247 करोड़ रुपीस का रेवेन्यू किया 2023 ऑडिटेड में, यानी कि यहाँ पे रेवेन्यू में डिप मार दिया इसने। और 2024 में भी दो करोड़ की ही प्रोजेक्शन दे रहा था, इससे ज़्यादा की प्रोजेक्शन दे नहीं रहा था, कह रहा था कि भाई मैं सेम लेवल पे ही पहुँच पाऊंगा। इसके पीछे क्या कारण था? इसके पीछे कारण था, देखिए आप जान के हैरान होंगे कि करंट ईयर में वाईटीडी सेल्स जो उसकी अप्रैल 23 से लेके सितंबर 23 तक की जो सेल अचीवमेंट थी वो लगभग थी एक करोड़, सौ, एक सौ एक करोड़ रुपए की। और during the same period April 22 से सितंबर 22 की जो सेल्स थी पिछले साल वो थी अराउंड वन, वन फोर्टी एट करोड़ रुपीस। तो करंट ईयर की सेल्स पिछले साल के सेम पीरियड के अकॉर्डिंग 30% डिप नजर आ रही थी।
समझ रहे हैं? तीस परसेंट डिप नजर आ रही थी। तो आप बोलेंगे कि सर एक तो दो सौ सैंतालीस करोड़ की सेल है, दो सौ सैंतालीस करोड़ की सेल के ऊपर 133 करोड़ रुपए का डेट लिया हुआ है, ऊपर से टर्नओवर यहाँ भी गिर गई, उसके बाद करंट ईयर में भी गिर गई, और आप इसको इस वीडियो को दिखा रहे, इस केस को डिस्कस कर रहे हैं अप्रूव्ड केसेस की डिस्कशन में। <laughs> आप इसका मतलब आपने इस केस को अप्रूव किया है, तो क्या सोच के अप्रूव कर दिया इस केस को? तो चलिए समझते हैं धीरे धीरे। एबिडा परसेंटेज 7% एबिडा मार्जिन था 2022 में, 2023 में 9% एबिडा मार्जिन था और 2024 में भी सेम लेवल पे वो प्रोजेक्ट कर रहा था कि 9, 9.1 इतने परसेंट एबिडा रहेगा। अब यहाँ पे एबिडा मार्जिन क्यों बढ़ गया, यहाँ पे एबिडा मार्जिन क्यों बढ़ गया, इसके पीछे कारण समझते हैं। आप जानते हैं कि जब कोविड का टाइम आया था 2020-21 ये वाला टाइम आया था, तो उन दिनों में कंटेनर्स की कमी बहुत हो गई थी। तो जो इसका तो 80% एक्सपोर्ट का काम है ना, तो इसके तो बहुत सारे कंटेनर जाते आते रहते हैं, फॉरेन कंट्री में डिस्पैचिंग होती रहती है, तो कंटेनर्स की कमी बहुत हो गई थी। तो जो ओशियन फ्रेट के खर्चे थे, ओशियन फ्रेट का एक्सपेंस था वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर गया था एक्सपोर्टर्स का, एक्सपोर्टर इंपोर्टर सबका बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर गया था। अब ओशियन फ्रेट का खर्चा बढ़ गया, तो उसकी वजह से इसका जो मैं आपको आपकी नॉलेज के लिए बता दूं कि 2021 में एबिडा मार्जिन भी इसका नौ, नौ परसेंट के करीब था, तो यहाँ से ये डिप हुआ था 2022 में। तो 2021-22 के, इक्कीस बाईस के अराउंड तो ओशन फ्रेट के खर्चे बहुत ज़्यादा बढ़ गए थे। तो उतने ओशन फ्रेट के खर्चे बढ़ने के बढ़ने के कारण इनके एक्सपेंस बहुत बढ़ गए थे। एक्सपेंस ये इतने बढ़ गए थे कि ये कस्टमर्स को हायर बिल नहीं चार्ज कर सकते थे, क्योंकि इससे उनका कस्टमर लूज होता था। तो इन्होंने उसका बर्डन थोड़ा अपने ऊपर लिया और उसकी वजह से इनका 2021 से 2022 में एबिडा मार्जिन डिक्लाइन किया। और जब वो ओशन फ्रेट के खर्चे स्टेबलाइज हुए 2022 से 2023 में, तो उनका एबिडा मार्जिन वापस से रीइंस्टेट कर गया 9% के करीब। समझ गए इस चीज़ को? देन पैट मार्जिन इन्होंने 1.5% का पैट मार्जिन, अच्छा मार्जिन है 1.5% का। देखिए सेल्स भी 250 करोड़ के करीब है, तो 1.8% के ऊपर मेंटेन किया। यहाँ पे 1.3% क्योंकि हमने इंटरेस्ट का खर्चा बहुत डाल दिया तो हमने पैट थोड़ा कम कर दिया, तो 1.3% का हमने प्रोजेक्ट किया था यहाँ पे। तो ये चीज़ ठीक है। उसके बाद ए टी एन डब्ल्यू, उसकी जो नेटवर्थ है, एडजस्टेड नेटवर्थ 108 करोड़ की, बहुत हेल्दी कैपिटल इन्वेस्टमेंट। 2023 में 112 करोड़ की कैपिटल इन्वेस्टमेंट, और यहाँ पे हमने इसको कम कर दिया 105 करोड़। तो ये एक पॉइंट ऑफ डिस्कशन जो आपको समझाना है मैंने कि यहाँ पे कम क्यों किया गया, तो इसको मैं यहाँ पे रेड करके मार्क कर लेता हूँ। वर्किंग कैपिटल फाइनेंस 72 करोड़ का था पहले, फिर 97 करोड़ रुपीस के करीब पहुंच गया। थोड़ी सी इसमें हमने सी एम ए में एडजस्टमेंट की थी, जो ये चैनल फाइनेंस लिमिट थी ना, ये चैनल फाइनेंस लिमिट क्रेडिटर्स में शो कर रहा था उसको, तो हमने उसको उठा के डब्ल्यू सी फाइनेंस में शो किया, तो इस वजह से थोड़ा सा यहाँ पे फिगर्स को चेंज हुआ।
और कुछ ऐसे ने एनहेंसमेंट भी ली थी तेईस में। तो 2024 में हमने भी फुल यूटिलाइजेशन दिखाई, यहाँ पे यूटिलाइजेशन कम आ रही थी तो हमने यहाँ पे फुल यूटिलाइजेशन दिखाई और 120 करोड़ रुपए का अपना दिखाया। आप बोलेंगे कि सर 120 करोड़ रुपए में से 15 करोड़ तो एलसी भी है। तो देखिए कंजर्वेटिव साइड पे मैंने एलसी को भी यहाँ पे वर्किंग कैपिटल फाइनेंस में ही काउंट कर लिया, क्योंकि कैपिटल बहुत हेल्दी थी, मेरे को पता था एमपीबीएफ में कोई इशू तो आना नहीं, तो मैनेजमेंट ने केस करना है, तो मैंने उसको सब कुछ बड़ा कंजर्वेटिव दिखाया। मैंने बोला कि एलसी भी वर्किंग कैपिटल फाइनेंस है, तो एलसी को भी मैंने वर्किंग कैपिटल फाइनेंस में इंक्लूड कर लिया पंद्रह करोड़ में। तो टोटल डेट यहाँ पे डब्ल्यू सी फाइनेंस था बहत्तर का, टोटल डेट था 84 का, यानी कि 12 करोड़ रुपए का टर्म लोन्स का एक्सपोजर था। यहाँ पे 97 करोड़ और 113 करोड़ यानी कि 16 करोड़ रुपए का टर्म लोन्स का एक्सपोजर था। यहाँ पे 120 करोड़ और 133 करोड़ यानी कि 13 करोड़ रुपए का जो है वो टर्म लोन्स का एक्सपोजर था, जो यहाँ पे मैंने आपको लिखे, ठीक है। तो ये 133 करोड़ रुपए इसका इसका डेट था टोटल। कैश अक्रूवल्स अच्छे खासे थे बिजनेस में, 10 करोड़ रुपए के कैश अक्रूवल थे, but total debt to cash accrual जो रेशो थी वो तेरह एक्स, वो हायर साइड पे थी, ठीक है ना, वो हायर साइड पे है क्योंकि 10 करोड़ का ही कैश अक्रूवल है और डेट जो है वो 133 करोड़ का है टोटल में, तो debt to cash accrual ratio जो है वो तेरह एक्स के करीब आ रही थी। गेयरिंग रेशो बहुत कंफर्टेबल है क्योंकि कैपिटल इन्वेस्टमेंट बहुत हेल्दी है बिजनेस में, वो two zero point eight, one, one point three, इसमें कोई क्वेश्चन वाली बात है ही नहीं। लीवरेज 1.5, 1.6, 1.7, कोई क्वेश्चन वाली बात नहीं है, बहुत कंफर्टेबल है। करंट रेशो 1.4, 1.4, 1.4 बहुत कंफर्टेबल है। आपको पता है एमपीबीएफ 2 बनाने के लिए आपको 1.33 की करंट रेशो चाहिए होती है, तो 120 करोड़ का एमपीबीएफ बनाने के लिए आपके पास ऑलरेडी 1.4 की करंट रेशो थी, तो 1.4 की करंट रेशो अगर आपके पास है तो आपका एमपीबीएफ ऑटोमेटिकली मेट है। तो अब नेक्स्ट क्या था इसमें, नेक्स्ट है इसमें स्टॉक के डेज। 210 दिन का स्टॉक नट्स एंड बोल्ट्स में, 270 दिन का 9 महीने का स्टॉक, 270 दिन का स्टॉक। तो ये हमारा एक पॉइंट ऑफ डिस्कशन है अलग। अगेन इसको मैं थोड़ा सा उस तरह से स्क्वायर में मार्क कर लेता हूँ। डेटर डेज कंफर्टेबल दिख रहे हैं यहाँ पे 71, 79, 75 डेज, तो ये आपको यहाँ पे दिखेगा कि बिल्कुल ठीक है। क्रेडिटर्स आपको दिखेंगे कि 131 दिन के थे 2022 में, फिर कम हो गए, फिर 24 में और कम प्रोजेक्ट किए, तो क्रेडिटर्स का लेवल भी एक्सेप्टेबल है। डीएससीआर 1.33 की, 1.45 की, 1.41 की, तो डीएससीआर में भी नो चैलेंज, कोई चैलेंज नहीं है, राइट। तो अगर मैं आपको 2023 तक की ऑडिटेड की पिक्चर दिखाऊं, यहां तक प्रोजेक्शंस को भी भूल जाइए, 2023 तक की ऑडिटेड की पिक्चर दिखाऊं तो आप कुल मिला के ये बात करोगे कि सर इसमें हमें ये स्टॉक के डेज चुभ रहे हैं कि 273 दिन का स्टॉक यहाँ पे दिख रहा है, ये हमें दिक्कत कर रहा है कि ये स्टॉक जेन्युइन है भी या नहीं है। 250 करोड़ की सेल पे दो सौ तिहत्तर दिन का स्टॉक है तो वो 160 170 करोड़ का स्टॉक हो गया, और 160 करोड़ 170 करोड़ का स्टॉक बहुत ज़्यादा स्टॉक होता है वो, ठीक है। कहीं ऐसा तो नहीं है कि अगर मान लीजिए ये जो स्टॉक है वो 160 करोड़ का स्टॉक है, तो मौके पे गए, साइट पे गए तो पता चला कि क्लाइंट के पास तो 30-40 करोड़ से ज़्यादा का स्टॉक है ही नहीं, मतलब ये बाकी सारा जो स्टॉक है 120 करोड़ का वो बोगस दिखा रखा है। तो क्योंकि स्टॉक बोगस दिखा रखा है तो फिर तो कैपिटल भी बोगस ही होगी ना, ये भी बोगस ही होगी बिजनेस में, क्योंकि inflated stock equivalent to inflated capital, balance sheet की दोनों साइड टैली तो करेंगी ना। अगर आप एसेट साइड से स्टॉक को 160 करोड़ से 40 करोड़ पे ले आओगे तो लाइबिलिटी साइड पे क्या कम करोगे? लाइबिलिटी साइड पे तो कैपिटल ही माइनस करोगे ना, क्योंकि स्टॉक का सारा इंपैक्ट प्रॉफिट एंड लॉस में आता है, तो प्रॉफिट एंड लॉस सारा एटीएनडब्ल्यू में ही जुड़ता है, तो इसमें से माइनस करोगे तो फिर तो वो जो, जो कैपिटल का कंफर्ट है वो भी आपका उड़ जाएगा। तो कुल मिला के जहाँ तक हमने अभी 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 जितना केस देखा है उसके अंदर अपने को समझ में आया कि एक तो ये डेट का लेवल बहुत ज़्यादा है, debt level is too much high, कि 133 करोड़ रुपीस का डेट है और 247 करोड़ रुपीस की उसकी सेल्स है, ठीक है। दूसरी बात अपने को समझ में आई यहाँ पे कि सेल्स में डिप चल रहा है, टर्नओवर में डिप चल रहा है। 2023 में पहले, 2023 में पहले डिप गया और 2024 की जो करंट ईयर की सेल है वो भी 30% डिप पे नजर आ रही है, ठीक है। तीसरी बात हमने इसमें समझ में आई कि एटीएनडब्ल्यू हेल्दी है, एटीएनडब्ल्यू हेल्दी है इसमें। चौथा हमने इसके साथ ही रिलेटेड कंसर्न समझ में आया कि स्टॉकिंग जो डेज हैं, स्टॉकिंग के जो डेज हैं वो एक्सपोनेंशियली हाई हैं, एक्सपोनेंशियली हाई है, मतलब टू मच हाई है, ठीक है। ये बात अपने को यहाँ पे समझ में आई। देन इसके बाद हम, हमने और क्या नोटिस किया था इस केस के अंदर, एबिडा मार्जिन वाला पॉइंट हमारा डिस्कस हो गया था, हाँ, कि कोलेट्रल कवर, कोलेट्रल जो थी अपने पास वो इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी आ रही थी, इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी आ रही थी जिसका कोलेट्रल कवर कम ही था, 63% कवर कम ही होता है इतनी बड़ी डील में, ठीक है। तो ये चीज़ अब और क्या समझते हैं, वाईटीडी सेल्स 30% डिप थी सितंबर 23 तक, ये मैंने आपको कवर करवा दिया तो इसको मैं कट कर देता हूँ। हाई स्टॉक मैंने आपको कवर करवा दिया, इसको मैं कट कर देता हूँ। डीपी के बारे में मैं बता देता हूँ। देखिए DP drawing power, drawing power बनाने के लिए आप स्टॉक कितना पुराना लेते हो, याद कीजिए, आप 180 दिन का स्टॉक लेते हो, 180 डेज का स्टॉक लेते हो, और यहाँ पे हमारे पास स्टॉक कितना था, 270 दिन का। अगर मैं ये 270 दिन का स्टॉक डीपी में ना लूँ और सिर्फ 180 दिन का ही लूँ स्टॉक, तो मेरी डीपी फिर बनती नहीं, क्योंकि स्टॉक की वैल्यू कम हो जाएगी। मैं तो खाली 6 महीने की परचेज लूँगा, यहाँ पे 9 महीने की परचेज ले रहा हूँ डीपी में, तो डीपी में अगर 6 महीने का ही स्टॉक लूँगा तो फिर मेरी डीपी में शॉर्टफॉल आ जाएगा, क्योंकि मेरी डीपी बनाने के लिए मेरे को तो 80 करोड़ की वो चाहिए डीपी। 80 करोड़ क्या, मेरे को तो ज़्यादा की चाहिए, क्योंकि वो 25 करोड़ का ये भी तो चल रहा है, ये भी तो डीपी में से माइनस होता है। मेरे को तो टेक्निकली 120 करोड़ की डीपी बनानी है, तो अगर मैं स्टॉक पूरा नहीं उठाऊँगा तो मेरी डीपी उड़ जाएगी। तो यहाँ पे लिख लेते हैं कि हमारे पास और क्या चैलेंज था, ड्राइंग पावर ड्राइंग पावर और उसके लिए हमारे पास जो स्टॉक डेज का अप्रूवल जो हमने करना था वो 270 डेज का अप्रूवल चाहिए था अगर करना है तो, ठीक है। देन और इंटरेस्टिंग बात, स्टिकी डेटर्स क्लाइंट के बिजनेस में, ये पॉइंट कवर हो गया। स्टिकी डेटर्स क्लाइंट के बिजनेस में साढ़े ग्यारह करोड़ रुपए के स्टिकी डेटर्स थे जो कि मोर देन वन ईयर थे, more than one year old, यानी कि स्टिकीनेस थी, डिस्प्यूट भी चल रहा था कुछ में से इनमें से, तो साढ़े ग्यारह करोड़ के स्टिकी डेटर्स थे क्लाइंट के। तो यहाँ पे स्टिकी डेटर्स भी थे क्लाइंट के साढ़े ग्यारह करोड़ के, जिनसे पेमेंट रिकवर नहीं हो रही थी, और इसमें एक्सपोर्ट वाली पार्टियाँ भी थी और डोमेस्टिक वाली पार्टियाँ भी थी, राइट। सिबिल्स सारे फाइन थे, सिबिल्स में कोई इशू नहीं था क्लाइंट के, सिबिल्स में कोई भी दिक्कत नहीं आ रही थी। देन उसके बाद उसकी बैंक स्टेटमेंट में हमने चेक किया, थर्टी एट इनवर्ड चेक बाउंस भी थे, थर्टी एट इनवर्ड चेक बाउंस भी बैंक स्टेटमेंट में देखने को मिले थे। तो ये भी एक कंसर्न वाला पॉइंट हो गया, ठीक है। तो आप सोचेंगे कि सर ये केस किया ही क्यों। उसके बाद बैंकिंग में एलसी डिवॉल्वमेंट की नरेशंस भी आ रही थी, एलसी डिवॉल्वमेंट्स, एलसी डिवॉल्वमेंट्स की नरेशंस भी आ रही थी। एलसी डिवॉल्वमेंट समझते हैं ना कि ड्यू डेट पे एलसी की पेमेंट नहीं की इसने और एलसी डिवॉल्व हो गई, मतलब ओवरड्यू हो गई, और इसको फिर रिकवरी करनी पड़ी बैंक को इससे दो चार दिन बाद। एलसी डिवॉल्वमेंट की एंट्रीज भी दिख रही थी। तो ये मैं आपसे रुक के डिस्कस करता हूँ। तो बाकी बैंकिंग की यूटिलाइजेशन भी नेक टू नेक थी, नाइन्टी परसेंट के करीब की यूटिलाइजेशन थी बैंकिंग की, यूटिलाइजेशन नाइन्टी परसेंट, मतलब यूटिलाइजेशन भी कोई कम नहीं थी। तो ये सारे पॉइंट नज़र आ रहे थे आपको केस के अंदर, और आपको ये केस का डिसीजन करना है। तो ब-, बताइए इन चीज़ों को देख के आप क्या बोलोगे? वही बोलोगे ना जो आपके मन में आ रहा है कि सर छोड़ दो केस को, ख़त्म करो बात, ये चीज़ तो हमने करनी ही नहीं है इस केस की। तो चलिए अब आप, हम, मैं आपसे डिस्कस करता हूँ कि अब हमने इस केस को कैसे थ्रू किया। देखिए सबसे पहले तो हमने रेफरेंस चेक के लिए फ़ोन किया, रेफरेंस चेक के लिए कॉल किया। तो रेफरेंस चेक में हमें पता चला कि ये पंजाब की सबसे बड़ी पार्टी है इस बिजनेस में, सबसे बड़ी पार्टी है। और नॉर्थ में यानी कि पंजाब, जम्मू, हिमाचल, अ, चंडीगढ़ और हरियाणा में इनका नेक्स्ट बिगेस्ट कंपटीटर जो है वो पानीपत में है।
और रेफरेंस चेक के दौरान हमने रेफरेंस चेक एक तो हमने हमारे एग्जिस्टिंग क्लाइंट से किया था और वो हमारा एग्जिस्टिंग क्लाइंट इससे डील भी कर रहा था। तो उसने हमें बताया कि इस बोरोवर के पास, इस क्लाइंट के पास इस तरह की मशीनरीज हैं जो कि इंडिया लेवल पर भी बहुत रेयर मिलती हैं, इंडिया लेवल पर भी बहुत रेयर पाई जाती हैं। और ये जो बोरोवर है ये क्या करता है कि ऑक्शन में, फॉरेन ऑक्शंस में ये मशीनरीज खरीदता है, फॉरेन कंट्रीज की ऑक्शन में ये मशीनरीज को खरीदता है। वहाँ पे मशीनरी जो पाँच पाँच करोड़ की होती है वो दो दो करोड़ की बिकती है ऑक्शंस में, तो ये वहाँ से इकट्ठा लॉट खरीद के ले आता है मशीनरीज का, ठीक है। और दो करोड़ का खरीद के लेके आता है। तो एक्चुअल में इसकी जो मशीनरीज आपको बुक्स में पचास करोड़ की अगर दिख रही हैं, तो पचास करोड़ की थी मशीनरी बाय द वे, तो पचास करोड़ की मशीनरी अगर आपको बुक्स में दिख रही है तो उनकी एक्चुअल मार्केट वैल्यू सौ करोड़ से भी ऊपर है उन मशीनों की, क्योंकि इसने बहुत सस्ते दाम पे वो मशीनें उठा के लेके आया है वो। अच्छा जी, बहुत बड़ा पॉजिटिव रेफरेंस चेक मिला क्लाइंट का। फिर हमने इसका यूनिट विजिट किया, यूनिट विजिट किया, यूनिट विजिट था इसका पैंतीस एकड़ में यूनिट था, पैंतीस एकड़ में यूनिट था और उसमें से इसने अराउंड चौबीस एकड़ जो थे वो गिरवी रखे हुए थे बैंक के पास, जो आपके पास साठ करोड़ की ये वैल्यू जो आई है, ठीक है। पैंतीस में से चौबीस एकड़ इसने गिरवी रखे हुए थे और बाकी ग्यारह एकड़ जो थे वो बिल्कुल फ्री होल्ड थे, सेपरेटली आइडेंटिफाइबल भी थे। इसकी खुद की एस ओ आर पी भी बहुत पॉश एरिया में थी, वो भी बिल्कुल फ्री फ्रॉम मॉर्गेज थी और कोई डेड डुड था नहीं क्लाइंट का। पैंतीस एकड़ में चलते चलते हमारी हालत पतली हो गई वहां पे। इतना सारा तामझाम, इतनी सारी मशीनरी, इतना सारा स्टॉक, मतलब आप लगा के चलिए कि ये स्ट्रक्चरल पार्ट भी बनाता था, बड़े बड़ी मतलब स्ट्रक्चर में जो लगती हैं बिल्डिंग स्ट्रक्चर्स में लोहे की चीजें नट बोल्ट्स के अलावा, तो वो नट बोल्ट्स का खाली काम नहीं था। वहां पे जाके हमें समझ में आया कि भाई ये तो स्ट्रक्चर्स में भी है बिल्डिंग के बड़े बड़े, और वो बिल्डिंग का बड़ा बड़ा स्ट्रक्चर, एक स्ट्रक्चर दिखने में तो छोटी सी जगह लेता है इतनी सी, पर वो इतना हैवी होता है कि एक एक स्ट्रक्चर सौ सौ दो सौ किलो से चार सौ चार सौ किलो के भी होते हैं। और लोहे की चीज फिर स्टॉक आपको वहां पे भरा भरा नहीं नजर आएगा, वहां पे एक लोहे की इतनी छोटी सी भी चीज पड़ी होगी ना, उसका वजन इतना होता है कि उसकी वैल्यू बहुत ज्यादा होती है। समझ गए ना आप? अगर साठ रुपए किलो लोहा चल रहा है, अगर कोई चीज हजार किलो की है तो आप लगा के चलिए कि वो अमाउंट उसकी बहुत बढ़ जाती है, एक टन की चीज की भी। तो वहां पे स्पेस कम लेता है लोहा, पर स्पेस कम में उसकी वैल्यू ज्यादा होती है। ये कहने का मतलब है मेरा। अगर आप कपड़े वाले बंदे के पास जाएंगे, वहां पे वो कपड़ा कपड़ा स्पेस ज्यादा में पड़ा दिखाई देगा आपको, पर उसकी वैल्यू कम होती है। लोहे वाले किसी लोहे आयरन एंड स्टील वाले किसी बंदे से मिलने जाएंगे तो वो लोहे एंड आयरन एंड स्टील का जो स्टॉक होगा वो उसने जगह कम ली कम ली होगी अपने पास, जगह कम पे रखा होगा वो, पर उसकी वैल्यू ज्यादा होगी। तो क्वांटिटी वाइज आपको वहां पे शायद कम दिखे, पर उसकी वैल्यू बहुत होती है क्योंकि उसका वजन के ऊपर रेट होता है कि कितने किलो की चीज़ है, ठीक है। तो स्टॉक भरा पड़ा था, मशीनें भरी पड़ी थी वहाँ पे, और सारी मशीनों में कुछ ऐसे भी नहीं लग रहा था, एक्टिविटी नहीं है। 300 से 400, 400 बंदों के करीब करीब वहाँ पे लेबर वहाँ पे काम कर रही थी। और वहाँ पे एक और चीज़ भी समझ में आई कि क्लाइंट हर एक activity, each and every activity in house करता है, इन हाउस करता है। वो आयरन रॉड लेता है, रोड लेता है और उसकी वायर ड्राइंग भी इन हाउस करता है। वायर ड्राइंग समझते हैं ना, रॉड को पतला करना, पतला करना, उसके बाद उसकी गैल्वनाइ, उसको नट बोल्ट्स में बनाना, गैल्वनाइजेशन, सब, सब कुछ, एसिड की जो छिड़काव होता है, सब कुछ, सब कुछ इन हाउस था। Total end to end manufacturing in house थी, कोई भी चीज़ वो बाहर से नहीं करवाता था। तो बड़ा कंफर्ट हुआ और हमें ये देखने में भी मिला कि जो उसका जो स्टॉक है वो वहाँ पे एक्चुअल भी नज़र आ रहा था, एक्चुअल स्टॉक भी नज़र आ रहा था। तो दैट मीन्स वो पॉइंट खत्म था कि भाई कहीं स्टॉक बोगस ना हो, ठीक है। और यूनिट विजिट बहुत सेटिस्फैक्टरी थी, प्रमोटर्स बहुत पुराने थे, बहुत हेल्दी थे और, और रेफरेंस चेक भी बड़ा स्ट्रॉन्ग आया था। तो 1980 से काम कर रहे थे ये लोग, 1980 से इस बिजनेस में थे, सेम बिजनेस में। बहुत बड़ी फैक्ट्री एरिया विजिट था, अपने ब्रांड पे काम कर रहे थे ये, खुद का ब्रांड नेम था और खुद के ब्रांड नेम में ही प्रोडक्ट बेचते थे और वो ब्रांड नेम बड़ा फेमस भी था। 500 प्लस तरह के प्रोडक्ट्स में डील कर रहे थे और अलग-अलग तरह की इंडस्ट्री को ये सप्लाई कर रहे थे, ट्रांसमिशन इंडस्ट्री को भी, रेलवे को भी, इंफ्रास्ट्रक्चर को भी, ऑटोमोटिव को भी, बहुत अलग-अलग तरह की इंडस्ट्री में सप्लाई कर रहे थे, ठीक है। हर एक मैन्युफैक्चरिंग इनकी इन हाउस थी, सब कुछ ये घर पे ही बना रहे थे, ठीक है। इनके बायर एंड सप्लायर बहुत तगड़े थे, ये जिनसे खरीदते थे, जिनसे इनकी परचेजिंग थी, परचेजिंग इनकी थी बड़े-बड़े कॉर्पोरेट हाउसेस से। जो ये आयरन रॉड्स वगैरह आयरन चीज़ें लेते थे ना, तो वो कॉर्पोरेट हाउसेस से लेते थे, जैसे सेल है, steel authority of India limited हो गया, जेएसडब्ल्यू हो गया, टाटा हो गया, बड़े-बड़े कॉर्पोरेट हाउसेस से इनकी परचेजिंग थी। और जो इनकी सप्लाई थी, सेल थी, 20% डोमेस्टिक थी और 80% एक्सपोर्ट थी। जो 20% डोमेस्टिक सेल थी वो सारी लिमिटेड कंपनियों को, सब कॉर्पोरेट घरानों को सप्लाई थी। और जो ये 80% एक्सपोर्ट थी वो भी सारी अच्छी कंट्रीज में, यूरोपियन कंट्रीज में, यूएसए में, ऑस्ट्रेलिया में, यूके में, कनाडा में, अच्छी अच्छी कंट्रीज में सारी एक्सपोर्ट्स थी। और जो एक्सपोर्ट में भी इनके साथ पार्टीज जुड़ी हुई थी उनका हमने थोड़ा डीएनबी वगैरह भी करवाया और वेबसाइट वगैरह पे भी चेक किया, वो भी बड़े-बड़े कॉर्पोरेट हाउसेज थे, वो भी बड़े-बड़े कॉर्पोरेट हाउसेज ही थे सारे के सारे, ठीक है। तो उनके साथ इनकी सबकी डीलिंग थी। तो बायर एंड सप्लायर भी बड़े स्ट्रांग थे, रेफरेंस चेक बड़ा स्ट्रांग आया, यूनिट विजिट बड़ी स्ट्रांग थी, स्टॉक एक्चुअल में ही ज़्यादा लग रहा था। अब बात आती थी कि ये क्यों?
टर्नओवर डिप ये वगैरह क्यों? तो ये वाला पॉइंट अपना जस्टिफाई हो गया, तो ये पॉइंट हमें दिख रहा था। अभी स्टॉकिंग के ऊपर थोड़ा सा और जस्टिफिकेशन देता हूँ, ये था। तो क्लाइंट ने अभी हमें क्या बात बताई, क्लाइंट कहता मेरा जो यूनिक सेलिंग पॉइंट है, यूनिक सेलिंग पिचिंग पॉइंट जो है ना, वो है स्टॉकिंग का। क्लाइंट कहता कि आप मेरे कस्टमर और सब कस्टमर्स देख रहे हो कि सारे बड़े बड़े कॉर्पोरेट घराने हैं, चाहे वो फॉरेन कंट्री के घराने हो, चाहे वो इंडियन इंडिया के घराने हो, कॉर्पोरेट हाउसेज हैं सारे। कहता कि इन कॉर्पोरेट हाउसेज को काम से मतलब होता है, काम से और क्वालिटी से। जैसे हम बैंक में बोलते हैं ना कि हमारे काम करने का टैट्स फास्ट से फास्ट होना चाहिए, कहता इनको भी टैट से मतलब होता है। कहता मेरे को इनसे तीस प्लस साल हो गए डील करते हुए, थर्टी प्लस ईयर्स हो गए डील करते हुए, मेरे को पता है कि इनको किस तरह का मटेरियल चाहिए, किस तरह के मटेरियल की इनको रिक्वायरमेंट है, कहता है मेरे को चाहिए। तो कहता कि मैं जो मटेरियल है वो अपने पास पहले ही इनके बिना ऑर्डर की वेट किए रेडी करके रखता हूँ, रेडी करके रखता हूँ। तो कहता कि जब मेरे पास ऑर्डर आता है तो मेरी इमीडिएट डिस्पैचिंग हो जाती है, इमीडिएट डिस्पैचिंग हो जाती है। और मेरा जो टैट है वो इतना फास्ट रहता है इसकी वजह से कि उनको एक महीने डेढ़ महीने के अंदर ही मटेरियल मिल जाता है। और अगर वो सेम मटेरियल किसी और बंदे से बनवाएँ, किसी और बंदे से मंगवाएँ, तो इनको तीन से चार महीने का इनका वेटिंग टाइम रहेगा, तीन से चार महीने का वेटिंग टाइम रहेगा। क्योंकि कोई भी दूसरा प्लेयर, मैंने तो इतनी कैपिटल इन्वेस्ट करके खुद की सौ करोड़ प्लस की कैपिटल इन्वेस्ट करके मैंने तो ये सिस्टम सारा बना लिया कि मैं अपने पास अब रेडी स्टॉक रखता हूं हर एक चीज का। तो हर एक बंदे की ये कैपेसिटी नहीं होती। दूसरे वाले बंदे, दूसरे जो प्लेयर्स होते हैं वो ऑर्डर्स की वेट करते हैं कि ऑर्डर आएगा, फाइनेंस अवेल करेंगे, फिर मटेरियल बनाएंगे, फिर पहुंचाएंगे, फिर अपना साइकिल घुमाएंगे। कहता मैंने इस चीज़ की वेट ही नहीं की, मैंने खुद का पैसा डाला। कहता अब, कहता मैंने इतना पैसा डाल दिया, इतना इन्वेस्ट कर दिया और इतना इन चीज़ों को, इन कॉर्पोरेट हाउसेस को कम टैट की लत लगा दी कि ये किसी और के साथ काम कर ही नहीं पाते, इनको काम मेरे साथ ही करना है, ठीक है। और मेरी इतनी इन्वेस्टमेंट के बाद लोगों का एंट्री पॉइंट भी बहुत कम है कि कोई बंदा आके सोचे कि मैं मैं इस मेरे तरह काम कर लेता हूं, मैं इनको रेडी डिस्पैच करूंगा, मटेरियल बना के रखूंगा। कहता किसी के पास इतना पैसा नहीं है कि वो इतनी कैपिटल इन्वेस्ट करके रखे। तो मेरा ये यूनिक सेलिंग पॉइंट है, मेरा ही पिचिंग पॉइंट है मेरा बिजनेस का कि मैं इसी वजह से रेडी इन्वेंट्री करके रखता हूं ताकि उनको dispatching as fast as possible कर पाऊं, और इसी वजह से वो मेरे साथ इतने सालों से जुड़े हुए हैं और इसी वजह से वो सारे कॉर्पोरेट घराने हैं, सारे बड़े घराने हैं। आप चाहे उनकी वेबसाइट चेक कर लीजिए जाके, तो आपको कभी भी उनको उसमें कोई परेशानी नहीं आएगी। तो हमने लगा कि पॉइंट तो बात तो ठीक है।
इसी वजह से कहता कि मेरे को डेट को जो लेवल है ज़्यादा रेज करके रखना पड़ता है, जिसमें से मैंने चलो तेरह करोड़ का डेट तो मशीनरी के लिए हो गया, 120 करोड़ का वर्किंग कैपिटल हो गया और उसकी 95 परसेंट नाइन्टी परसेंट यूटिलाइजेशन होगी। इसी वजह से कहता मेरे को करके रखना पड़ता है कि भाई क्योंकि मैं अपनी यूएसपी के ऊपर काम करता हूँ, मैं अपना स्टॉक को पहले ही रेडी करके रखता हूँ और स्टॉक मेरा कभी बेकार नहीं जाता। अगर आपको लगे कि भाई कोई ऑर्डर ना आया तो वो स्टॉक बेकार हो जाएगा, तो वो स्टॉक की कंजम्पशन तो हो ही जाती है। उस स्टॉक को तो मैं दोबारा पिघला के भी रीयूज भी कर लूंगा, उसमें कोई भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बट ये है कि मेरा टैट कम रहता है तो मेरे को वहाँ पे बेनिफिट बहुत ज़्यादा मिलता है उन लोगों के साथ, ठीक है। तो ये पॉइंट हो गया, डेट का लेवल का पॉइंट हो गया, यूटिलाइजेशन लेवल का समझ में आ गया। तो उसके बाद फिर स्टॉक का पॉइंट भी समझ में आ गया कि हाँ भाई ठीक है भाई स्टॉक इसका इस तरह से रहेगा। तो उसके बाद फिर हमने ये चीज़ को ध्यान में रखते हुए एक्सेप्ट किया कि चलो ठीक है, फिर इसको 270 दिन की इन्वेंट्री रखनी पड़ती है। तो हमने अप्रूवल के लिए बोला कि हम 270 दिन की इन्वेंट्री ड्राइंग पावर में इंक्लूड करके चलेंगे। इसमें सारा मूविंग स्टॉक है, कोई भी रस्टेड या नॉन मूविंग स्टॉक हमें यूनिट विजिट पे भी नजर नहीं आया, तो वो सारा ओके है काम हमारे लिए। अब स्टिकी डेटर्स की बात कर लेते हैं। साढ़े ग्यारह करोड़ के स्टिकी डेटर्स थे। तो स्टिकी डेटर्स में क्लाइंट ने हमें बताया कि भाई चार से पाँच करोड़ के डेटर्स ऐसे हैं जिनके साथ हमारा डिस्प्यूट चल रहा है, ठीक है, और बाकियों में से रिकवरी चल रही है। और हमने अपनी बैंक स्टेटमेंट से वेट भी किया कि अब ये यहाँ से तीन करोड़ रुपए की रिकवरी करंट ईयर में हो भी चुकी थी, तीन करोड़ रुपए की एक रिकवरी अप्रैल से लेकर सितंबर तक हो भी चुकी थी, तो यानी कि अब ये कम ही रह गए थे। बट फिर भी साढ़े ग्यारह करोड़ की फिगर थी इकतीस मार्च तेईस को, तो मैं फिर भी कंजर्वेटिव हो गया। मैंने दस करोड़ रुपए के डेटर्स ए टी एन डब्ल्यू में से उड़ा दिए। एक सौ बारह करोड़ की थी, दस करोड़ में से हम इसमें से माइनस किया तो एक सौ दो करोड़ रह गया, और बाकी करंट ईयर का प्रॉफिट ऐड हो गया तीन करोड़ रुपए का, तो एक सौ पाँच करोड़ की नेट फिगर यहाँ पे आई। तो यहाँ पे मैंने दस करोड़ रुपए माइनस कर दिए और जो डेढ़ करोड़ रुपया था, ये साढ़े ग्यारह था ना टोटल, आ गया साढ़े ग्यारह था ना टोटल, साढ़े ग्यारह में से दस कैपिटल में से माइनस कर दिया और वन पॉइंट फाइव सी आर जो बचा उसको मैंने नॉन करंट एसेट में more than six months debtors में दिखा दिया, तो यानी कि करंट रेशियो में भी उसका इंपैक्ट कंसिडर कर लिया। तो कंजर्वेटिव साइड पे मैंने इसको मान लिया कि सर पूरा ही डूब गया। मैंने अपनी सैंक्शन अथॉरिटी को बोला कि सर आप छोड़ दीजिए क्योंकि कुछ रिकवर हुआ दो तीन करोड़ रुपए, आप बोलो कि पूरा ही डूब गया, ठीक है, क्योंकि मेरे को कैपिटल पे कंफर्ट था कि कैपिटल इतनी हेल्दी है, तो मैंने पूरा निपटा दिया। तो एक सौ पाँच करोड़ की होने के बावजूद भी यहाँ पे उसकी रेशियोज पूरी एडिक्वेट आई, ठीक है। तो ये अपना मसला रिजॉल्व हुआ, ये मसला रिजॉल्व हुआ। ये तो देखो कॉल वाली बात थी कोलेट्रल के ऊपर, तो इसमें तो कुछ बताने वाला मेरा है नहीं पॉइंट, तो ये वाला हो गया। अब thirty eight inward cheque bounce, तो thirty eight inward cheque bounce number में तो आपको लग रहे हैं, पर जब उसकी नंबर ऑफ ट्रांजैक्शंस आप देखते हैं तो आप पाएंगे कि ये total number of cheque issues का सिर्फ पॉइंट पंद्रह परसेंट ही थे। Total number of cheque issues का पॉइंट पंद्रह परसेंट ही थे। और ये सिर्फ इसके ना इसकी जो लिमिट थी बैंक ए की, लीड बैंक की, वो दो पार्ट्स में डिवाइडेड थी। एक तो इसकी मेन हेड ऑफिस की लिमिट 48 करोड़ रुपीस की और इसकी एक ब्रांच ऑफिस की लिमिट दो करोड़ रुपए की। तो ये 38 चेक ना जी ब्रांच वाली दो करोड़ की लिमिट में थे सारे, इसमें कोई बाउंसिंग नहीं थी और इसमें सफिशिएंट बैलेंस पड़ा भी था अगर उस एंगल से देखा जाए तो। पर खैर अगर टोटलिटी में देखा जाए तो ये पूरे नंबर ऑफ चेक इशूड्स का खाली पॉइंट पंद्रह परसेंट ही थे। एलसी डिवॉल्वमेंट्स की हमें टोटल छः नरेशंस नज़र आई थी, छः नरेशंस नज़र आई थी। तो ये बैंक बी की बैंकिंग में थी, बैंक बी की। तो हमने इसके लिए क्लाइंट से बात की तो क्लाइंट ने बोला कि सिर्फ एक डिवॉल्व हुई थी, तो उसकी भी रीपेमेंट सेकेंड डे हो गई थी, कर दिया था क्लाइंट ने रीपे। तो कहता उसमें कोई ड्यू डेट का कम्युनिकेशन एरर रह गया हमारा कुछ हॉलीडेज की वजह से, तो उस वजह से हम ध्यान नहीं दे पाए। तो इसके लिए हमने बैंक बी की कंफर्मेशन ली अपफ्रंट मेल पे। बैंक बी ने हमें मेल पे कंफर्म किया कि लास्ट ट्वेल्व मंथ्स में, बारह महीने, लास्ट ट्वेल्व मंथ्स में क्लाइंट की सिर्फ एक ही एलसी डिवॉल्व हुई है और उसके अलावा और कोई डिवॉल्वमेंट नहीं हुई। तो बैंक से कंफर्मेशन ली गई इस चीज़ की, समझ गए आप। उसके बाद रह गया हमारा टर्नओवर डिप वाला पॉइंट। अब टर्नओवर डिप में क्या था, अगर आप ध्यान से देखेंगे कि 2023, 2023 था, हाँ 2022, और ये करंट ईयर हमारा 2024 टिल सितंबर। अगर हम फर्स्ट हाफ की बात करें, फर्स्ट हाफ यानी अप्रैल टू सितंबर, और सेकंड हाफ की बात करें अप्रैल टू सितंबर, यहाँ पे जितना टर्नओवर हुआ था, यहाँ पे जितना टर्नओवर हुआ था, यहाँ पे जितना टर्नओवर हुआ, यहाँ पे जितना टर्नओवर हुआ और यहाँ पे जितना टर्नओवर हुआ, तो यहाँ पे टर्नओवर इसका अचीव हुआ टोटल टोटलिटी में 284 करोड़ रुपीस, 284 करोड़ रुपीस, यहाँ पे हुआ 247 करोड़ रुपीस, यहाँ पे हुआ 101 करोड़, यहाँ पे हुआ था 148 करोड़, ठीक है, और यहाँ पे फिर अप्रॉक्सीमेटली हंड्रेड करोड़, हंड्रेड करोड़ यहाँ पे हुआ अचीव, ठीक है। तो यहाँ पे ना एक्चुअली हंड्रेड करोड़ नहीं था, ये टू फोर्टी सेवन करोड़ रुपीस में ना इसकी ऑपरेटिंग इनकम्स भी जुड़ी हुई हैं कोई पाँच दस करोड़ रुपए की, जैसे ड्यूटी ड्रॉबैक्स वगैरह, एक्सपोर्ट, तो ये आप लगा के चलिए ये ना अस्सी करोड़ के करीब था। तो टू फोर्टी सेवन करोड़ का जो आपको टोटल रेवेन्यू नजर आ रहा है, टोटल रेवेन्यू में टू फोर्टी सेवन करोड़ में इसके duty drawback, foreign exchange fluctuation incomes, कोई एक्सपोर्ट इंसेंटिव्स, इस तरह की इनकम भी दस पंद्रह बीस करोड़ की डिस्काउंट रिसीव्ड, इस तरह की भी जुड़ी हुई है। तो आप यहाँ पे लगा के चलिए कि अस्सी करोड़ के करीब ही था। तो अब हमने यहाँ पे एनालाइज किया हाफ हाफ ईयरली के कंपैरेटिवली कि भाई 2022 से 22 के कंपैरेटिवली 2023 में फर्स्ट हाफ में इसको एक्सपोनेंशियली ग्रोथ मिली थी, वेरी गुड ग्रोथ मिली थी।
Very good growth as compare to this, as compare to this, बहुत अच्छा परफॉर्म किया था इसने। बट सडनली ये सेकेंड हाफ में जाके नीचे डूब गया था 2023 के, यानी, अ, सॉरी यहाँ पे पीरियड आएगा अक्टूबर टू मार्च। तो 80 करोड़ यहाँ पे बहुत ज़्यादा डूब गया था। और यहाँ पे डूबने का मेन जो रीज़न था, यहाँ पे जितने भी टर्नओवर इसकी डिप हुई है, इसके कंपैरेटिवली इसमें 40% के करीब डिप था, जिसके अंदर मेजर जो डिप था वो एक्सपोर्ट सेल्स में था। इसके अंदर जो 80 करोड़ में से इसका लगभग, अ, एक्सपोर्ट जो हुआ था वो भी अपना एक्सपोर्ट जो था वो लगभग 30 करोड़ के करीब था और 50 करोड़ के करीब डोमेस्टिक किया था इसने। फिर डोमेस्टिक की तरफ इसने ज़्यादा पुश मारा था। एक्सपोर्ट में यूरोपियन मार्केट्स में मंदी की वजह से, इन्फ्लेशनरी कंडीशन की वजह से इसको जो ऑर्डर्स थे वो बहुत कम आए थे, तो इस वजह से इसकी डिस्पैचिंग वगैरह नहीं हुई, तो उस वजह से इसका एक्सपोर्ट टर्नओवर में शार्प डिप आया था, जबकि यहाँ पे इसका एक्सपोर्ट टर्नओवर 100 करोड़ से भी प्लस था। तो एक्सपोर्ट टर्नओवर में शार्प डिप आने की वजह से यहाँ पे इसका टर्नओवर डिप हुआ और इसने खुद ने भी कोशिश करके थोड़ा डोमेस्टिक सेगमेंट में भी इसको रिकवर बैक करने की कोशिश की, तो, तो 80 करोड़ तक पहुँच पाया। तो करंट ईयर में अगर आप देखेंगे तो 101 करोड़ में से इसका 71 करोड़ रुपीस का एक्सपोर्ट हुआ और 30 करोड़ रुपीस का डोमेस्टिक हुआ। तो हमने समझाया कि भाई सर वो एक टेम्परेरी फिनोमिना था कि जब इसका एक्सपोर्ट टर्नओवर में बहुत बड़ा डिप आया जो कि उसके कंट्रोल में नहीं था। हम देखिए 101 करोड़ इसने जब अचीव किया अप्रैल टू सितंबर 2023-24 में, उस समय की मार्केट कंडीशन और इस समय की मार्केट कंडीशन कंपेरेबल नहीं थी। इस समय की मार्केट कंडीशन बहुत पॉजिटिव थी, सब कुछ अच्छा चल रहा था, तो इसने अच्छा किया। अब इस समय की मार्केट कंडीशन रीबाउंडिंग स्टेज पे थी, तो यहाँ पे अगर उसने 101 करोड़ अचीव किया तो शायद वो उस समय के 150 करोड़ के अचीव करने के बराबर ही है, ठीक है। तो 101 करोड़ अचीव किया और 30 करोड़ की जो एक्सपोर्ट यहाँ पे हुई थी उसने उसको भी रीबाउंड करके 71 करोड़ पे इस पे लेके गया। या तो ये होता ना कि एक्सपोर्ट लगातार ही डूब रही है कि 30 से 30 ही रह गई, डोमेस्टिक भी वो, वो ज़्यादा इंक्रीज नहीं कर रही, डिप मार गई। तो यहाँ पे उसने रीबाउंड किया अपने आप को। तो हमने इसी चीज़ को ही पिचिंग पॉइंट बनाया और इसी चीज़ को ही समझाया अपनी अथॉरिटी को। तो अल्टीमेटली इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए, इन सारी चीज़ों का मिटिगेट बनाते हुए हमने केस को एंड में क्लोज किया और एंड में डिसीजन कर, अ, अप्रूव करने का फैसला किया। आपका क्या ओपिनियन है आप मेरे को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। बाकी नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगा आपको नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you very much guys.